अब इस बंदे से ज़्यादा खतरनाक स्नाइपर ना मैंने आज तक कभी देखा और मुझे नहीं लगता आगे देखने को मिलेगा भी। ये इतने अलग लेवल पे था। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक विराट न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG mobile game play video में। अब देखो इस गेम में यार एक अकेले ड्रॉप के पीछे मुझे नहीं पता कितनी टीम आती है, कितने बंदे आते हैं, बिल्कुल भर भर के बंदे आ रखे होते हैं। और हाँ, हर किसी से हम ही फाइट लेंगे। खैर जो भी होगा वो थोड़ा आगे जाके होगा। फिलहाल तो यार मिलिट्री रैली बेस आया हूँ और सिर्फ स्कॉर्पियन मिली है और इससे भी मैं बंदे पिलने में लग जाता हूँ। और इसमें सिर्फ 20 ही गोली मिलती है शुरुआत में, जो कि मैं 10 तो ऐसे ही पीक पाक करके बर्बाद कर देता हूँ। खैर मैं आगे बढ़ रहा होता हूँ और, और भी बंदे आ रहे होते हैं।
वो पूरे चार बंदे चार बंदे। भाई मुँह के सामने पेटी बना दी है तो। आ गया।
और ये डीपी वाला बंदा यार हमारे मुँह के सामने एक ऐसे बंदे को मार देता है जिसको मैं बहुत डैमेज दे चुका था। खैर डीपी वाले की पेटी बन जाएगी। अब बाकी निहत्तों को पकड़ लेते हैं जल्दी से, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं प्रो गेमर्स लीग की, जो कि एक बहुत ही तगड़ा टूर्नामेंट ऐप है। इस ऐप की मदद से आप PUBG mobile, call of duty और क्लैश रॉयल जैसे गेम्स के टूर्नामेंट खेल सकते हो और पैसे अर्न कर सकते हो। और इनके pubg के टूर्नामेंट भी काफ़ी बढ़िया तरीके के हैं। मतलब अगर आपकी एंट्री फीस दस रुपये है तो यार पर किल भी आपको दस रुपये मिलेंगे। तो यार आपको बस एक किल करनी है और एंट्री फी वापस। और इस ऐप की मदद से आप आराम से रॉयल पास भी जीत सकते हैं। बस आपको इस ऐप में 5000 पॉइंट्स कलेक्ट करने हैं, जो कि आप टूर्नामेंट्स खेल के कलेक्ट कर सकते हो आराम से। और उसके बाद आपको एक फ्री का रॉयल पास दिया जाएगा। और इसमें कई सारे फ्री टूर्नामेंट्स भी होते हैं जिसकी एंट्री फी कुछ भी नहीं होती, लेकिन जीतने पे आपको प्राइज मनी मिलता है। और इस ऐप से पैसे विड्रॉ करना भी बहुत आसान है, आप आराम से पेटीएम से पैसे विड्रॉ कर सकते हो। तो इस ऐप को जरूर ट्राई करना, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। और ये पीछे निहत्ता वाला बंदा यार झाड़ी में लेट जाता है बोट से बचने के लिए। यार उससे बढ़िया भागी लेते दोस्त, क्या पता बच भी जाते। खैर बोट बूट को मैं पेल देता हूं, लेकिन इधर टावर पे भी एक आध बंदे चढ़ रखे होते हैं।
टावर भाग रहा है टावर भाग रहा है। दो बंदे दो बंदे दो बंदे। भाग भाग।
एक और ये रहा। हेलो भाई। हेलो भाई। हेलो भाई। हेलो भाई। ओ भाई। हेलो। भाई गन उठा ली
अब पहले मैं सोच रहा था कि यार उस बंदे को छोड़ देता हूँ, बेचारा निहत्ता भी है और गन भी नहीं है भाई पे, लेकिन हमारे भाई क्या करते हैं, पेटी की तरफ जाते हैं और मेरी गिराई हुई शॉटगन उठा लेते हैं। अब देखो भाई ने शॉटगन जरूर उठा ली, लेकिन शॉटगन बिल्कुल खाली पड़ी होती है। हाँ मैंने गोली तक नहीं गिराई थी शॉटगन की, तो यार बंदे को भी पेलना पड़ा। और यहाँ पे भगते भगाते सात किल हो जाते हैं, मतलब बॉट बंदे सब कुछ एक साथ ही मिल गए। यहाँ पे मैं बंदे पे मिनी चौदह पटका रहा हूँ, बॉट बगल से मेरी पेटी बनाने में तुला है। अब कैसे कैसे रहम किया जाए बॉटों पे। खैर जो भी हो, उसके बाद मिल्टी रैली के बाद मैं सीधा मिल्ठा आता हूँ, है ना, क्योंकि दूर दूर तक कोई भी नहीं दिखता और मिल्टी रैली में बस वही गिने चुने बंदे आए होते हैं जिनको मैं निहत्ता ही ठिला देता हूँ। सही है यार, फ्री की किले मिल गई। खैर इधर पे आता हूँ तो मेरा टीममेट चिल्लाने लगता है कि भैया लैग लूग हो रहा है, और लैग तो हो गई क्योंकि यहाँ पे एक गाड़ी है सामने जिसपे बंदे बैठे पड़े हैं और वो लोग भी पहले यहाँ रुकने का नाटक टैप करते हैं और उसके बाद दोबारा से भागने लग जाते हैं, तो हम भी पीछा करेंगे उनका।
लेट हो सकता है इजी।
अब ये बंदा लेटा जरूर होगा लेकिन यार सैक के अंदर सीन क्या होता है, ये लोग गाड़ी भगाते हुए लाते बहुत डैमेज देते हैं। हम लोग इनकी गाड़ी पे, ये लोग मेरे को, लेकिन आखिरकार जाके ये लोग यहाँ पे गाड़ी रोकते हैं, ये बोलते हैं भैया हमारी गाड़ी से ना हो पाएगा, सैक सुख के अंदर घुस जाओ। और मुझे नहीं पता कैसे, लेकिन इस बार नेट फट जाता है मेरा। और देखो जहां तक मेरे को पता है इन लोगों का टीममेट यहाँ पे कहीं भी दूर दूर तक नहीं होगा, मतलब ये भाई कहीं झड़की झुरकी पहुंचा हुआ होगा, क्योंकि यार मिल्टा तक नहीं उतरा तो भाई झड़की आखिरी जगह है जाने के लिए, झड़की से ज्यादा सेफ और क्या ही हो सकता है।
खैर कुछ कह नहीं सकते क्योंकि यार आजकल तो सेभरनी और रोझोक जैसी जगह भी हॉट डिराप हो चुकी है। झोड़ नोवो पोचंकी सब कुछ मिला के उतने बंदे नहीं आएँगे जितने रोझोक पहुँचे हुए होंगे बंदे। खैर जो भी हो, अपने पे गाड़ी गुड़ी यही सस्ती होती है और अभी तक मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन सिर्फ और सिर्फ सकारिल मिली होती है मुझे। एम फोर ढूँढने की बहुत कोशिश की, सारी पेटियाँ लूट डाली, कहीं पे भी एम फोर नहीं मिली। खैर जो भी हो, आगे एक डिरॉप हुआ हुआ होता है और देखो मेरा टीममेट जोर जोर से चिल्ला रहा होता है कि भैया सौ प्रतिशत सौ प्रतिशत बंदे होंगे उधर पे, क्योंकि भाई का लैग बहुत ज्यादा दबा के हो रहा होता है। और हाँ, बंदे होते भी हैं, बहुत ही ज्यादा बंदे होते हैं।
बंदे हैं ड्रॉप पे कंफर्म है। हाँ। एक और गाड़ी आई है। ले भाई किल चुरा ले।
अब जितनी खुशी मुझे पांच छह बंदों को पेलने की है ना, उससे कई ज्यादा दुख मेरी वो एक किल चोरी होने की है जिसको भाई ने गाड़ी से कुचला। मतलब गोली चला के पेलता तब भी कम दुख होता यार, गाड़ी लाई पेल के रख दिया, सीधा किल मिल गई उसे।
ओ भाई स्मोक में भी डाल दिया इसने एक।
और यहाँ पे एक और स्क्वाड के बंदे बाकी हैं जो कि बहुत ही खतरनाक स्नाइपिंग कर रहे हैं। मतलब अभी तो मेरे टीममेट को स्मोक के अंदर गोली पहुँचा दी, कहाँ पे गोली पेली मुझे नहीं पता, लेकिन यार डैमेज दबा के हुआ था। खैर मैं यहाँ डिरॉप पे आता हूँ और उनको पेलने की कोशिश करता हूँ आगे।
बे यार ओम टिका दी इसने फिर हट।
और जैसा कि मैंने बोला ही था यार, जो आगे बंदा स्नाइपिंग कर रहा है वो बहुत ज्यादा खतरनाक है। देखो एक आध शॉट से कद्दू कुछ नहीं पता चलेगा, जब उसको मैं पेल के उसकी पेटी लूटूँगा ना, आप उसकी लूट देखना, आप बोलोगे भैया ये है असली स्नाइपर। आपने कई सारे शॉटों के नाम सुने होंगे, फ्लिक शॉट, इसने भैया क्विक स्कोप पेल दिया, कद्दू शॉट, न जाने क्या क्या बना रखा है। लेकिन देखो असली स्नाइपर ये बंदा है, क्योंकि इस बंदे को ना सिर्फ एक स्नाइपर की जरूरत होती है। खैर मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ आपको थोड़ा आगे जाके पता चलेगा। मैं that pad smoke बना के रिवाइव वगैरह पेलता हूँ और इनकी पेटी बनाने के लिए इनको ढूँढने पे लग जाता हूँ, क्योंकि देखो यार भले ही बढ़िया स्नाइपर हो लेकिन स्नाइपर तो हमें भी चाहिए, भले ही हमारी स्नाइपिंग बहुत ही ज़्यादा सस्ती हो। खैर मैं उधर पे जाता हूँ, बंदे के नाम पे भैया कुछ भी नहीं दिख रहा होता।
और यहाँ पे एक गाड़ी दिखती है तो मैं ये वाली गाड़ी ले लेता हूँ। बढ़िया है यार, ये वाली गाड़ी थोड़ी सी महँगी है। और उसके बाद दोबारा मैं उन्हें ढूँढने पे लग जाता हूँ। अब मुझे नहीं पता ये आगे से जो आएँगे वो कौन सी टीम के बंदे हैं, लेकिन हाँ एक और गाड़ी आ रही होती है आगे से।
ये रही। अब यहाँ पीछे सांप
अब देखो मेरी M249 में 60 गोली पड़ी है, रिलोड करने की कोई जरूरत ही नहीं है। लेकिन देखो आदत ऐसी पड़ रही है कि भैया दो गोली चलाऊँगा तब भी रिलोड करने बैठ जाता हूं।
सांप बने यार वो जी। एक पेड़ पेड़ में एक पेड़ के लेफ़्ट में एक कार के पीछे भी है। अबे लेफ़्ट बंदा आ गया।
अब यहाँ पे सब कुछ बढ़िया चल रहा था, बंदा नेट से भी फट गया था यार, दिल जो खुश हुआ था ना उस टाइम अलग लेवल पे था। आगे पे डैमेज भी दे चुका था मैं, रस करने के मूड में आ ही गया था। उसके बाद क्या होता है, पीछे कोई एसकेएस लेके आ जाता है और एक अकेला नहीं होता वो। देखो यार, अब मैं आपको एक बात बोलना चाहूंगा, मेरे से ज्यादा बेवकूफ बंदा मैंने आज तक नहीं देखा। एम टू फोर नाइन और ए के एम चला रहा हूं भैया, कौन चलाता है ये गन? जो भी कर पाऊंगा क्लोज रेंज में कर पाऊंगा, लेकिन देखो ऐसे जो सांप बने पड़े हैं ना, इनको पेलने के लिए जो दिक्कत होगी बहुत ज्यादा होगी। लेकिन यार ढीठता भी कूट कूट के भर रखी है। तो हाँ एम टू फोर नाइन दिखी, मैंने बोला यार सकारल से बढ़िया यही चला लेता हूं। और अब लॉन्ग रेंज के लिए कद्दू कुछ नहीं है मेरे पे। सौ गोली दो बंदे, हाँ मैं मजाक भी नहीं कर रहा हूं, यहां पे तुम्हारा भाई मेरे ख्याल से लगभग सौ गोली सौ की सौ चला देता हूं, सिर्फ और सिर्फ दो बंदे पेलता हूं। शर्म के नाम पे कुछ भी नहीं आ रहा है मेरे को। उसके बाद भी ढीठ की तरह रिलोड करता हूं एम टू फोर नाइन को, ताकि मैं दोबारा से गोलियां बर्बाद कर सकूं। खैर जो भी हो, ये पीछे एस के एस वाले बंदे ढिल जाते हैं। और पहले मुझे लगा था यार एक ही सांप बना होगा, यहां पे आके देखता हूं दो बंदों की टीम बैठी होती है, पेल दिया दोनों को।
और यहाँ पे मुझे एक बात नहीं भूलनी चाहिए कि यार एक और टीम के बंदे बैठे हैं। ये वही टीम के बंदे हैं जिन पे महँगा वाला स्नाइपर बैठा है। तो हाँ, उससे भी फाइट होगी मेरी। सामने वाले सैक में उनका एक टीममेट जाके घुस चुका है बिल्कुल। अब मैं उसे यहाँ से पेलने की कोशिश कर सकता था, लेकिन देखो मेरी ढीठता और मूर्खता की वजह से मेरे पे दोनों ऐसी गन है कि यार मुँह पे घुस के, मुँह पे गाड़ी घुसा के ही पेल पाऊँगा मैं। खैर मैं यहाँ पे दोबारा से आता हूँ क्योंकि देखो गोली बर्बाद की है, वापस लेनी पड़ेगी ताकि आगे जाके और बर्बाद कर सकूँ। और हमको एक और गाड़ी मिल जाती है तो हाँ इसे चला के उसे पेलने जाएँगे। अब इस बंदे को तो मैं हलवे की तरह पेल देता हूँ, लेकिन इसका जो स्नाइपर वाला टीममेट है वो मुझे ऐसे पेलेगा कि मुझे पता भी नहीं चलेगा हुआ क्या।
पेट्रोल नहीं है बेस में। भाई गाड़ियों की इतनी दिक्कत हो रही है भाई। ये
अब देखो क्विक शॉट फ्लिक शॉट कोई भी दे देता है, ठीक है, मेरे जैसे सस्ते स्नाइपर वाले नहीं दे पाते, लेकिन, लेकिन जो इस बंदे ने किया यार वो बहुत ही कम लोग कर पाते हैं। इसने मेरे कहां पे मारा मुझे आज तक पता नहीं चल रहा है। इसने मेरे सर पे मारा, पेट पे मारा, पांव पे मारा, यार मेरे समझ के बिल्कुल पार है। बहुत ही खतरनाक स्नाइपिंग, लेकिन एक छोटी गलती कर बैठते हैं हमारे भाई। हमारे भाई कुछ ज्यादा ही चौड़ में आ जाते हैं। मतलब बंदा इतने चौड़ में आ गया कि भाई ओपन से बिल्कुल खुला और नंगे रोड से रस करने लगा। लेकिन ये सबसे बड़ी बात नहीं है। अभी मैं आपको उस बंदे की पेटी दिखाऊँगा और आप देख के बोलोगे यार ये चीज कोई अलग लेवल का बंदा ही कर सकता है, हम सबसे नहीं हो पाएगा।
पेट्रोल देखना पड़ेगा भाई, पेट्रोल देखना पड़ेगा, पेट्रोल देख ले। हाँ मिल गया पेट्रोल, मैं पेट्रोल करता हूँ।
और हमारे आसपास इतनी सारी गाड़ियाँ पड़ी है, हर कोई फूटी पड़ी है, टायर फूटा पड़ा है या तो उस पर पेट्रोल नहीं है। खैर उसके बाद मैं ये गाड़ी उठा के उस बंदे की पेटी लूटने जाता हूँ। देखो मुझे क्या दिखता है उसमें।
टायर किसने फोड़ दिया?
अब इस बंदे से ज्यादा खतरनाक स्नाइपर ना मैंने आज तक कभी देखा और मुझे नहीं लगता आगे देखने को मिलेगा भी। ये इतने अलग लेवल पे था, मतलब बंदे पे दूसरी गन टोमी गन होती है, टोमी गन। अब देखो मेरे पे ए डब्ल्यू एम और टॉमी गन जैसी गन पड़ी है तो यार मैं लड़ाई करने नहीं निकलूँगा, मैं जाके एम फोर या फिर कोई डंकी गन लूँगा जो कि यार थोड़ा दूर पे भी पेल सकूँ, क्योंकि टॉमी गन से यार आप बस मुँह के सामने के बंदों को पेल पाओगे। लेकिन वो बंदा इतना खतरनाक था कि यार उसने बोला ए डब्ल्यू एम मिल गई चलो रस करने, और उसने बंदे भी ठिलाए, अच्छे से पेला, स्मोक में भी पेला और गाड़ी के पीछे भी पेला।
बस।
और यार मेरे को विश्वास नहीं हो रहा है कि ये बंदा अभी तक रैंक पुश कर रहा है। मेरे ख्याल से आठवां हफ्ता चल रहा है और जहाँ तक मुझे पता है यार एक हफ्ते में शायद ही कुछ उखड़ पाएगा। अब ये बंदा या तो नेट नशे देने के कारण यहाँ पे छुपा हुआ था और वापस कभी नहीं आया और इसके टीममेट भी सारे ढिल चुके हैं, या तो फिर भाई कैंपिंग लगा के बैठे थे और नींद आ गई भाई को। खैर जो भी सीन हो, इस बंदे को पेलने के बाद मैं इधर उधर गाड़ी घुमाता हूँ और देखने की बात यह है कि यार भले मेरी स्नाइपिंग बहुत ही ज़्यादा सस्ती है, लेकिन उसके बावजूद भी मैंने ए डब्ल्यू एम उठा लिया हाथ में। तो देखो उठाया है तो यार गलती से हेडशॉट एक आध हम भी पेल देते हैं। और क्योंकि 24 किल हो ही चुके हैं तो मैं सोचता हूँ यार क्यों ना यहीं पे रुक के एक आध किल और ले लेता हूँ। लेकिन आपको भी पता है यार, आपको भी पता है, मेरे को भी पता है, वो रस करने की खुजली जाग ही जाएगी, खासकर तब जब बंदे आपस में एक दूसरे की पेटी बना रहे हों। तो हाँ, मुझे आगे एक डिरॉप दिखता है और डिरॉप के पीछे बंदे बैठे हुए हैं। और मेरे को छोड़ के हर एक बंदा इस गेम को दिमाग लगा के खेल रहा है। वो बंदा डिरॉप के पीछे से गाड़ी के नीचे से पीक कर रहा होता है। मतलब ये चीज बहुत ही अलग लेवल पे है। मेरे से यार इतना दिमाग नहीं चलता, मैं तो मुंडी उठाऊं और फिर गोली चलाओ है हमारा सीन। और अब आप धीरे धीरे देख पा रहे होगे कि यार मैं थोड़ा सा छटपटाने लगा हूं, थोड़ी सी गोली क्या चली, मैं इधर उधर भागने लगा हूं। और मेरी ये छटपटाहट और भी बढ़े जा रही है। मतलब वो लोग आगे गोली गोली चला रहे हैं, मैं बस यहाँ पे देख रहा होता हूँ कि यार आठ ही बंदे अलाइव है, सही है, मुझे नहीं जाना चाहिए, बेवकूफों की तरह रस नहीं करना चाहिए, यहीं पे आएँगे बंदे। लेकिन आगे आगे क्या होगा आपको भी पता है, मैं वही हरकत करूँगा जो मैं हर बार करता हूँ। मतलब ये जो रस करने की खुजली है ना, ये किल की लालच जो है ये बहुत बुरी होती है। मतलब एक टाइम ऐसा आ ही जाता है कि भैया कितना ही रोक लो, आखिर में रसी कर देता हूं मैं। और इस मैच में भी वही सीन होंगे।
चले क्या?
अब जब मेरा टीममेट ये बात बोलता है ना कि भैया चले क्या यार, उसके बाद मेरे से बिल्कुल भी नहीं रुका जाता। तो मैं अपनी ये सस्ती बग्गी उठाता हूं और ठीक ऊपर में जाके, बिल्कुल ऊपर में जाके रोक दूँगा और बंदे पिलना चालू करूँगा।
पेड़ के पास भी है। घर में ही बंदे हैं। तू हायर ग्राउंड लेता ना लेफ़्ट से।
पूरा। इजी लेफ़्ट में भी लौंडे। लेफ़्ट वाले पेड़ में है वो। दे देना।
और अब तो यार ए डब्ल्यू एम की गोलियाँ भी खाली हो चुकी है। हाँ वैसे ही बहुत कम गोली थी, तो अब घुस के ही पेलना पड़ेगा। और यार कुछ भी कहो, बंदे आजकल रिवाइव देने में बिल्कुल टाइम नहीं लगाते। ये पिंक कपड़े वाला, ये गुलाबी कपड़ों वाला वही बंदा था जिसको मैंने पहले ए डब्ल्यू एम से पेला था। भाई के सर पे हेलमेट तक नहीं था और वो इतने जल्दी न जाने कब रिवाइव हो गया, क्या ही बताऊं। लेकिन इसी के साथ हमारा चिकन चुकन हो जाता है। अब जहां तक मेरे को बताए, अगर हम लोग वहां पे रुके रहते तो मेरे को एक किल कम मिलती, एक या दो किल कम मिलती। लेकिन यार यहाँ पे आए और यहाँ पे आना यार सफल टैप हो गया, मतलब किल भी मिल गई और चिकन भी मिल गया। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते वीडियो पे <clears throat> लाइक के बटन को पेलना मत भूलना यार, बिल्कुल ठोका पीटी करके इस ब्लू जोन की तरह नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब और भी ऐसे ही गलत सीन वाले गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए, क्योंकि यार तुम्हारा भाई ऐसे गलत सीन करता ही रहता है, रोज ही होते हैं मेरे साथ गलत सीन। तो कल मिलता है भाई लोग यार, और जाते जाते उस ऐप को चेकआउट करना मत भूलना, टूर्नामेंट ऐप को, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।